पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता के तिलजला में एक बच्चे की हत्या के मामले में राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग ने कार्रवाई की है और इस घटना को लेकर राज्य पुलिस के डीजी और मुख्य सचिव को नोटिस दिया है। दरअसल कोलकाता के तिलजला में एक सात साल की बच्ची की हत्या का आरोप उसके पड़ोसी पर लगा है और इस घटना के बाद कोलकाता की सड़कों पर बवाल मच गया। प्रदर्शनकारियों द्वारा पुलिस की गाड़ियों में तोड़फोड़ की गई, रेलवे ट्रैक को जाम कर दिया गया और आगजनी भी की गई। इस मामले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 20 लोगों को गिरफ्तार किया है। केंद्रीय बाल संरक्षण आयोग ने तिलजला में सात साल की बच्ची के साथ हुए यौन शोषण और हत्या पर चिंता जताई है और केंद्रीय बाल संरक्षण आयोग के अध्यक्ष प्रियांक कानूंगो ने ट्वीट कर लिखा कि आयोग कोलकाता में सात साल के बच्चे की मौत को लेकर चिंतित है। हम उस राज्य के डीसीपी और मुख्य सचिव को नोटिस भेज रहे हैं और हमारा एक प्रतिनिधिमंडल घटना की विस्तृत जानकारी हासिल करेगा। इस सात साल की बच्ची की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में कहा गया कि नाबालिग का तौलिया से गला घोंट दिया गया था और मौत सुनिश्चित करने के लिए सिर पर किसी भारी चीज से वार किया गया। आरोपी पड़ोसी को पुलिस ने पहले ही गिरफ्तार कर लिया है और पुलिस की माने तो इस वारदात को अंजाम देते वक्त आरोपी नशे में था और तांत्रिक के कहने पर उसने इस पूरी घटना को अंजाम दिया।